नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चार क्वालिटी एफएमसीजी स्टॉक्स के बारे में, जिसमें आप लोग तत्काल कुछ एंट्री बना सकते हैं, कुछ टॉपअप या एसआईपी कर सकते हैं। और उससे पहले दोस्तों हम लोग थोड़ा निफ्टी फिफ्टी का भी एनालिसिस करके देख लेते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी में भी हम लोग देख रहे हैं आज हम लोग को फिर से बढ़त देखने को मिला है और मार्केट 17,000 का बैरियर को क्रॉस कर दिया। तो फिर हम लोग देख रहे हैं कि लेकिन प्राइस अभी 20 के मूविंग एवरेज के नज़दीक आ चुका है और जो हम अपना मेथड लगाते हैं वो तीन इंडिकेटर्स लगाते हैं बेसिकली, एक 20 का मूविंग एवरेज जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग 200 डेज़ का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा, और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी लगाते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो अभी हम लोग देख रहे हैं इस पिवट पे लगभग सपोर्ट लेता है निफ्टी, 16,440 पे सपोर्ट लिया था और उसके बाद हमको अच्छा सा पुल बैक देखने को मिला है। लेकिन बात करें हम लोग मूविंग एवरेज भी आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस का काम करता है। जैसे निफ्टी में लगातार हम लोग को डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं एक बार 20 का मूविंग एवरेज पे यहाँ रेजिस्टेंस लेता है, एक बार यहाँ लेता है और फिर से 20 के मूविंग एवरेज के करीब में ही प्राइस आ चुका है। तो कल का दिन और भी क्रिटिकल हो सकता है, एक दो दिन अगर फिर से 20 के लाइन को ब्रेक करके ऊपर प्राइस जाता है तो फिर से निफ्टी 50 हम लोग को अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ दिखा सकता है। और अगर 20 के मूविंग एवरेज पे फिर से कल रेजिस्टेंस हम लोग को देखने को मिलता है दोस्तों, तो फिर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज तक भी आ सकता है। इसलिए हम लोग को ज़्यादा अभी लॉन्ग पोजीशन हम लोग को नहीं बनाना है, छोटा क्वांटिटी में ही एसआईपी करके चले। अगर निफ्टी बीज इंडेक्स फंड में आपको एंट्री लेना है तो छोटा क्वांटिटी बाई करें, लेकिन बड़ा क्वांटिटी अभी बाई करेंगे हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में। और नहीं तो अगर 20 के लाइन को ब्रेक कर देता है और फिर से 20 का लाइन आपको इंक्लाइंड हो जाता है, 45 डिग्री का एंगल बनाकर ऊपर जाने लगता है, तो फिर से हम लोग और भी अपना क्वांटिटी को बढ़ाएंगे, लेकिन थोड़ा अभी हम लोग क्वांटिटी कम ही में एसआईपी करेंगे। और हमारा आज का पहला स्टॉक पिक है दोस्तों आईटीसी। आईटीसी रिटेलर्स का बहुत ही फेवरेट स्टॉक होता है और ये मेनली सिगरेट का बिजनेस करता है और इसी कारण इसने पिछले चार पाँच सालों से अच्छा रिटर्न नहीं दिया है, क्योंकि इस पे निगेटिव थोड़ा सेंटीमेंट बना रहता है मार्केट में, कब टैक्सेशन बढ़ जाए सिगरेट्स पे, इसके कारण इसमें थोड़ा निगेटिव सेंटीमेंट होता है। इस कारण से बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक निफ्टी 50 का रहा है। तो यही मौका है, क्योंकि अब क्या कर रहा है कंपनी, इसका ग्रोथ प्रोस्पेक्ट बहुत ही अच्छा आने वाले दिनों में हम लोग को देखने को मिल सकता है, क्योंकि अब ज़्यादा फोकस इसका एफएमसीजी बिजनेस पे है, क्योंकि कंपनी का मैनेजमेंट ये चाहता है कि टोबैको बिजनेस से थोड़ा रेवेन्यू को कम किया जाए और एफएमसीजी पे हम लोग को ज़्यादा कंसंट्रेट करना है। तो यही कारण से बहुत सारे म्यूचुअल फंड इसमें बहुत ही ज़्यादा बल्क बाइंग किए हैं, तो हम लोग को भी थोड़ा क्वांटिटी बाई करके चल सकते हैं। तो अभी हम लोग जो मेथड सीखते हैं उसमें हम लोग प्राइस अगर 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चले और स्पेस बहुत ही ज़्यादा हो जाए तो वैसे सिचुएशन में हम लोग को बाई नहीं करना चाहिए, कुछ हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग का देखना है।
लेकिन अगर प्राइस 200 डेज़ के नज़दीक आ जाए मूविंग एवरेज के तो हम लोग कुछ क्वांटिटी बाई करके चलेंगे। और नीचे भी आता है तो बेस्ट होता है हम लोग और भी अगर प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे चले तो वैसे सिचुएशन में और भी हम लोग को क्वांटिटी ऐड करना चाहिए। तो फिलहाल हम लोग देख रहे हैं बहुत ही दिनों से साइडवेज मूवमेंट हम लोग को आईटीसी में देखने को मिल रहा है और प्राइस 200 डेज़ के नज़दीक चल रहा है और एक अच्छा सा ग्रीन कैंडल भी हम लोग को देखने को मिला है और नीचे पिवट भी है, तो यहाँ पे हम लोग कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। और अगर कोई यहाँ पे ऐड कर चुके होंगे तो उनको ऐड करने का अभी ज़रूरत नहीं है। अगर प्राइस यहाँ से ऊपर जाता है तो और भी हम लोग अप ट्रेंड में एवरेजिंग करेंगे इनगल्फिंग पैटर्न खोजकर। और इनगल्फिंग पैटर्न हम लोग बोलते हैं दोस्तों, एक छोटा सा कैंडल होना चाहिए और एक बगल वाला बड़ा सा ग्रीन कैंडल होना चाहिए। छोटा वाला किसी भी कलर का होगा, अगर रेड है तो रेड भी हो सकता है, ग्रीन है तो ग्रीन भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बड़ा वाला कैंडल ग्रीन होना चाहिए और 20 के मूविंग एवरेज के करीब बनना चाहिए। और अगर 20 का मूविंग एवरेज 30 डिग्री से लेकर के 45 डिग्री तक इंक्लाइंड है तो वैसे सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं, अप ट्रेंड में एवरेजिंग करते हैं और इनगल्फिंग पैटर्न हम लोग खोजेंगे और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज़ करेंगे। तो वैसे सिचुएशन में आप लोग बाई करके चल सकते हैं, लेकिन बात याद रहे 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो पहले हम लोग 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में इन्वेस्टमेंट कर लेंगे और फिर मान लीजिए हमारा एनालिसिस यहाँ से भी गलत साबित होता है क्योंकि 20 का लाइन नीचे की तरफ इंक्लाइंड है तो और भी मोमेंटम डाउनवर्ड का है, तो नीचे का पिवट देखेंगे हम लोग, लगातार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करेंगे। ये बहुत सारे रिटेलर्स यही गलती करते हैं, मान लीजिए यहाँ कुछ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, अगर डेली फॉल करेगा तो डेली बाई करते हैं। ऐसा हम लोग को कभी नहीं करना है। पहले हम लोग 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में ही बाई करेंगे और फिर अगर प्राइस नीचे आता है तो नीचे का पिवट देखेंगे और फिर अपना क्वांटिटी को इंक्रीज़ करेंगे, लेकिन बार बार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। तो आईटीसी में हम लोग बाई करके चल सकते हैं। और वीकली चार्ट पे भी देख लेते हैं तो लॉन्ग टर्म ट्रेंड पता चलेगा। तो हम लोग वीकली चार्ट पे भी देख रहे हैं दोस्तों कि प्राइस को 200 डेज के मूविंग एवरेज पे बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंस फेस करना पड़ रहा है। ये पहले के वीडियो में भी हम बताए थे कि 200 डेज के मूविंग एवरेज का लाइन इसका बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल पोजीशन है। अगर ये ब्रेक होता है तभी जाके ऊपर हम लोग को मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो वीकली चार्ट पे हम लोग को थोड़ा हैमर कैंडल जैसा अभी दिख रहा है। अगर 200 डेज के लाइन को ब्रेक कर देता है तो अगला पिवट तक का हम लोग को टारगेट आईटीसी में नियर टर्म में मिलेगा। और बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेज का भी यही मानना है कि 300 के प्राइस को आईटीसी क्रॉस कर सकता है वन ईयर में। और अगला स्टॉक है दोस्तों कॉलपेल। कॉलपेल कोलगेट बनाने वाली कंपनी है, एक मल्टीनेशनल कंपनी है, तो इसमें हम लोग बाई करके चल सकते हैं क्योंकि इस सब बिजनेस हम लोग को स्टेडी ग्रोथ हम लोग को देखने को मिलता है। एफएमसीजी में उतना ज़्यादा हम लोग को गिरावट हम लोग को रेवेन्यू में देखने को नहीं मिलेगा, चाहे कोविड का सिचुएशन हो चाहे किसी और का हो। तो लेकिन इतना बड़ा गिरावट हम लोग को एफएमसीजी स्टॉक, बहुत सारे एफ स्टॉक में देखने को मिल रहा है, तो हम लोग को मौके का फ़ायदा उठाना है। तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा नीचे चल रहा है और डिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है नीचे की तरफ। तो हम लोग ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, बाई करना पसंद करते हैं। और यहाँ पे हम लोग को बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन भी देखने को मिल रहा है और प्राइस ने 20 के मूविंग एवरेज को भी ब्रेक कर दिया है। तो अगर इस पिवट लाइन को अगर क्रॉस करता है प्राइस तो हम लोग को 200 डेज़ के मूविंग एवरेज तक प्राइस आ सकता है कॉलपेल में। तो कॉलपेल में बेहिचक हम लोग को बाई करना है और लॉन्ग टर्म के लिए भी बाई कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म में भी आप लोग को फ़ायदा देखने को मिल सकता है। और हम लोग वीकली चार्ट पे भी देख लेते हैं। तो वीकली चार्ट पे भी दोस्तों हम लोग प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है और हम लोग को हैमर कैंडल जैसा दिख रहा है, ग्रीन कैंडल आपको दिख रहा होगा और नीचे उसका टेल है। तो यहाँ से प्राइस और भी ऊपर की तरफ हम लोग को मोमेंटम शो कर सकता है कॉलपेल में। तो हमारा कॉलपेल नेक्स्ट पिक था। और हमारा अगला स्टॉक पिक है दोस्तों Hindustanunilever. जनरली Hindustanunilever में हम लोग को इतना ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलता है। देश का सबसे बड़ा एफएमसीजी कंपनी है और लेकिन बहुत ही ज़्यादा हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा है टॉप से और प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से वेल बिलो चल रहा है और इस पिवट पे आ चुका है। तो हम लोग यहाँ पे भी बाई करने का रिकमेंडेशन किए थे, उसके बाद प्राइस नियर अबाउट वहीं पे अभी कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर वहाँ यहाँ पे अगर बाई किए होंगे इस पिवट पे तो अभी फ़िलहाल बाई करने का ज़रूरत नहीं है। और अगर नया एंट्री लेना है तो कुछ क्वांटिटी एसआईपी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी अभी बाई करके ना चले क्योंकि 20 का लाइन नीचे की तरफ इंक्लाइंड है और भी मोमेंटम नीचे की तरफ ज़्यादा है, तो इस कारण से नीचे का पिवट पर भी और आ सकता है Hindustanunilever में। तो हम लोग थोड़ा क्वांटिटी एसआईपी कर सकते हैं। और फिर से अगर मान लीजिए 20 के लाइन को ब्रेक कर देता है प्राइस और अच्छा खासा कंसोलिडेशन देखने को मिलता है और उसके बाद 20 का लाइन फिर से ऊपर की तरफ इंक्लाइंड होने का प्रयास करता है, तो इसका मतलब हम लोग को लगेगा कि अब यहाँ से प्राइस घूमेगा। लेकिन थोड़ा बहुत अभी इसमें और भी डाउन ट्रेंड हम लोग को देखने को मिल सकता है क्योंकि अभी 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है, तो थोड़ा कम ही मात्रा में एसआईपी करें और अगर फिर से ऊपर आता है तो और भी क्वांटिटी ऐड करें। और हम लोग वीकली चार्ट में भी देख रहे हैं Hindustanunilever में प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था और इस पिवट से टकराता है और रेजिस्टेंस मिलता है। और यही हम बात बताते हैं कि अगर प्राइस 200 डेज से मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चलेगा तो F I I D I I का सेलिंग आएगा और अभी एफ I I का बहुत ही ज़्यादा हम लोग को सेलिंग देखने को मिला है मार्केट में और इसी कारण हम लोग को बढ़िया खासा करेक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, प्राइस अभी इस पिवट पे आ चुका है तो यहाँ पे अगर सपोर्ट लेने का अभी कोशिश करते हुए हमको दिख रहा है, ग्रीन कैंडल आपको दिख रहा होगा, तो कुछ क्वांटिटी आप लोग एस I P यहाँ से कर सकते हैं क्योंकि हम लोग डेली चार्ट पे एंट्री लेते हैं और वीकली चार्ट पे हम लोग कुछ प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। जैसे प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से दूर चल रहा था और इस पिवट पे हम लोग को दिख रहा था पहले से रेजिस्टेंस है, तो कुछ क्वांटिटी मान लीजिए 10 क्वांटिटी है आपके पास तो तीन चार क्वांटिटी प्रॉफिट बुक कर सकते थे। और इसी तरह मान लीजिए हंड्रेड क्वांटिटी है तो थर्टी फोर्टी क्वांटिटीज आप प्रॉफिट बुक कर सकते थे Hindustanunilever में। ऐसे करने से हम लोग को रिटर्न इन्हांस होता है, क्योंकि हर बार प्राइस हम लोग को करेक्शन देखने को मिलेगा और 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में आएगा तो डेली चार्ट पे हम लोग एंट्री ले लेंगे। तो अभी हम लोग डेली चार्ट पे देख रहे हैं कि प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से वेल बिलो चल रहा है और अच्छा खासा थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन देखने को मिला है। अगर 20 के लाइन को ब्रेक करता है तो और भी क्वांटिटी आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो कुछ कम ही मात्रा में Hindustanunilever बाई करके चलना है, क्योंकि ये हमारे पोर्टफोलियो में ज़रूर होना चाहिए। Hindustanunilever बहुत ही कंसिस्टेंट कंपाउंडर स्टॉक रहा है। और हमारा लास्ट स्टॉक पिक है दोस्तों टाटा कंज्यूमर्स। और टाटा कंज्यूमर के बारे में बता दें कि टाटा सॉल्ट, टाटा टी और भी बहुत सारे हम लोग टाटा संपन्न यूज़ करते होंगे, ये कंपनी बनाता है टाटा कंज्यूमर, टाटा का प्रोडक्ट है। तो इसको हम लोग अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर से शामिल कर सकते हैं। एफएमसीजी स्टॉक में भी हम लोग को इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि एफएमसीजी स्टॉक उतना ज़्यादा हम लोग को ग्रोथ शो नहीं करता है। तो टाटा कंज्यूमर में भी हम लोग देख रहे थे दोस्तों कि प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चला गया और बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को पिछले वन या टू ईयर में हम लोग को अच्छा रिटर्न मिला है टाटा कंज्यूमर में। तो इसी कारण से F I I D I S का यहाँ पे कुछ सेलिंग आया और लगातार प्राइस हम लोग को डाउन ट्रेंड दिखा रहा था। तो हम लोग देख रहे हैं दोस्तों प्राइस हम लोग को लगातार लोअर लोज बनाते हुए दिखा रहा है। तो इसका मतलब हम लोग को heavy down trend Tata consumer में चल रहा था और 20 का लाइन भी नीचे की तरफ इंक्लाइंड है, ये आपको बता रहा है रिसेंट टर्म ट्रेंड इसमें अभी डाउनवर्ड है। तो अभी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है। तो यहाँ भी हम लोग बाई करने का रिकमेंडेशन किए थे, उसके बाद थोड़ा सा और भी प्राइस नीचे आ गया है। तो हम लोग बोलते हैं कि बार बार एवरेजिंग नहीं करना है। अगर 200 डेज़ के करीब में बाई किए होंगे तो थोड़ा बहुत अभी हम लोग को कोई एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि तुरंत डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। पहले हम लोग नेक्स्ट पिवट का वेट करेंगे। ये पिवट है करीब 686 पे आता है, तो और भी क्वांटिटी ऐड करें। अगर नया एंट्री लेना है तो कुछ एंट्री आप लोग ले सकते हैं, क्योंकि हम लोग को थोड़ा हैमर कैंडल भी जैसा दिखा है। अगर 3-4 परसेंट का एक कैंडल दिखता है तो कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। और फिर इस पिवट को भी ब्रेक करता है तो लगातार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। हम लोग को आखिरी पिवट है 577 पे, तो लास्ट हम लोग 577 पे फिर एवरेजिंग करेंगे, लेकिन डेली फॉल करेगा तो डेली हम लोग उसमें एवरेजिंग नहीं करेंगे। तो हम लोग का मेथड का मेन पर्पस रहता है दोस्तों कि क्वालिटी स्टॉक हम लोग को चुनना है, फंडामेंटली साउंड स्टॉक चुनना है, और हम लोग को एवरेज प्राइस जो होता है हम लोग एक बार में पूरा क्वांटिटी बाई नहीं करते हैं, इसी कारण हम लोग को एवरेज प्राइस को नीचे लाना है। एवरेज प्राइस हम लोग नीचे लाएंगे तभी हम लोग को लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। तो मेन पर्पस है एवरेज प्राइस को नीचे लाइए और तब हम लोग को 3-4 साल में अच्छा रिटर्न हम लोग को किसी भी स्टॉक में देखने को मिलेगा। तो टाटा कंज्यूमर हमारा लास्ट पिक था, इसमें आप लोग कुछ एंट्री बना सकते हैं, फ्रेश एंट्री का भी समय है और अभी कोई बाई किए हैं तो तुरंत डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। लगातार हम लोग को डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है, ये बात का हर बार हम बोलते हैं, आप ख्याल रखिएगा।
तो वीकली चार्ट पे भी देख रहे हैं, वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था और इस पिवट से टकराता है, इस कारण से हम लोग को थोड़ा बहुत पुल बैक देखने को मिल रहा है। तो इसमें और भी थोड़ा बहुत गिरावट हो सकता है क्योंकि प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इसमें मैसिव बुल रन हम लोग को देखने को मिल रहा है और 20 का लाइन ऊपर की तरफ इंक्लाइंड था, उसके बाद रेजिस्टेंस मिलता है और प्राइस नीचे आने का कोशिश करता है। तो यहाँ से अगर पुल बैक लेता है तो ऊपर भी जा सकता है, नहीं तो ज़्यादा मोमेंटम इसके नीचे की तरफ है, क्योंकि स्टॉक का पी की बात करें तो पी भी करीब 79 का हो चुका है, तो थोड़ा ओवर वैल्यूड भी टाटा कंज्यूमर है, तो इसका हम लोग को ख्याल रखना है। तो इस कारण से थोड़ा टाटा कंज्यूमर हम लोग को ओवर वैल्यूड भी लग सकता है क्योंकि हाई पी पे वर्क कर रहा है, लेकिन क्वालिटी स्टॉक है तो थोड़ा महंगा भी मिलेगा। लेकिन हम लोग ज़्यादा क्वांटिटी बाई करके नहीं चलेंगे, थोड़ा क्वांटिटी में आप लोग एसआईपी करें और अगर नीचे आता है तो और भी हम लोग नीचे का पिवट देखेंगे और अपना क्वांटिटी को इंक्रीज़ करेंगे, एवरेज कर लेंगे। तो क्वालिटी स्टॉक में एवरेजिंग से भी नहीं डरना है, नीचे भी प्राइस है तो हम लोग को ज़्यादा घबराना नहीं है। अगर हम लोग का अच्छा क्वालिटी स्टॉक है तो लॉन्ग टर्म में फ़ायदा मिलेगा ही। तो होप आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा होगा, कंसेप्ट भी समझ में आ रहा होगा दोस्तों। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।